नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है vipin और आज हम बात करेंगे ama दोषा के बारे में। दोस्तों, ये एक ऐसा दोष है जिसको कहा गया है कि यह जहर से भी ज़्यादा खतरनाक है। क्यों? क्योंकि ये toxin बनाता है आपके शरीर में। दोस्तों, इस वीडियो को देखने के बाद आप लोग समझ जाओगे कि ज़िंदगी में जो हम छोटी छोटी गलतियां करते हैं ना, ये ama दोषा उन छोटी छोटी गलतियों का किस तरह से फ़ायदा उठाता है और आपके पूरे शरीर को ख़राब करने का काम करता है। तो चलिए दोस्तों, इसको जानते हैं और समझते हैं कि आम क्यों होता है आपके शरीर में और इस ब्रह्मांड में जितनी भी बीमारियां हैं, जो भी आप सोच सकते हैं, इन सब की शुरुआत आम दोषा से ही होती है। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहला सवाल, ये आम शरीर में बनता कहाँ है? ये हमारे आंतों में बनता है दोस्तों। अब ये क्यों बनता है? ayurveda में दो चीज़ें कहा गई है। जब आप खाना खाते हो तो दो चीज़ें होती हैं। पहली, खाना पचता है या खाना सड़ता है। तो आम कब बनता है? जब आपका खाना जो आपने खाया है वो सड़ना चालू हो जाए और वो फॉर्म लेता है म्यूकस का। अब ये म्यूकस अगर खून में चला जाए तो ब्लड में चिपचिपा पदार्थ निकलना चालू हो जाता है, जो आपके हार्ट को धीरे धीरे ख़राब करना चालू कर देता है। लीवर में चला जाए तो फैटी लीवर हो जाता है, जोड़ों का दर्द हो जाता है। ऊपर की तरफ चला जाए तो हेडेक होना चालू हो जाता है, साइनस होना चालू हो जाता है। इतना ज़्यादा खतरनाक है। और 95% जो रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर होता है, सांस की बीमारी होती है, इसमें आम दोष को ही माना जाता है, क्योंकि ये धीरे धीरे जो चिपचिपा पदार्थ है ये चिपकना चालू हो जाता है आपके लंग्स में। ये तो दोस्तों मैंने आपको 3-4 चीज़ें ही बताई हैं, चाहे वो डायबिटीज़ हो, चाहे वो थायराइड हो, चाहे वो कोई सी बीमारी हो, ये आम धीरे धीरे अंदर से शरीर को ख़त्म करना चालू कर देता है। दोस्तों, हमारे शरीर में जठर agni होती है, तो जो भी हम खाते हैं, जो भी हम चीज़ पचाने की कोशिश करते हैं, जठर agni का बहुत बड़ा रोल होता है उसमें। मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देना चाहूँगा। मान लीजिए आपको मुंह धोना है, आप वॉश बेसिन की तरफ जाते हैं और टैप खोलते हैं और ऊपर से गंदा पानी आ जाता है। तो जब गंदा पानी टैप में आ रहा है, इसका मतलब ये है कि वो टैप का कनेक्शन कहाँ है? टंकी पे। तो इसका मतलब जो आपकी पानी की टंकी है उसमें गंदा पानी है, जिसके वजह से आप मुंह नहीं धो पाओगे, क्योंकि आपको पता है अगर आप उस गंदे पानी से मुंह धोगे तो हो सकता है आपको स्किन डिसऑर्डर हो जाए या आपको और बीमारियां लग जाएं।
यही जठर agni है। तो जठर agni वो टैंकी है जो ख़राब हो गई तो नीचे सब कुछ ख़राब होगा, और अगर जठर agni साफ़ है, स्ट्रॉन्ग है, मतलब आपकी पानी की टैंकी एकदम साफ़ है, क्रिस्टल क्लियर है, तो पानी स्वच्छ आएगा, साफ़ आएगा। जब पहली ही प्रक्रिया आपकी ढंग से काम नहीं करेगी तो बाकी के ऑर्गन्स ढंग से काम बिल्कुल भी नहीं करेंगे। जिन लोगों को जठर agni के बारे में कुछ भी नहीं मालूम है, आई बटन में लिंक है दोस्तों, इसको ज़रूर चेक करिएगा। जठर agni आपके शरीर के लिए बहुत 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 ज़रूरी चीज़ है। ये क्या होती है, कैसे काम करती है और इसको किस तरह से स्ट्रॉन्ग रखा जा सकता है, आई बटन के लिंक पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। अब हम दोस्तों बात करते हैं वो चीज़ें जिसकी वजह से आपके शरीर में toxins बनते हैं, आम बनता है। आइए अब उन पे डिस्कशन करते हैं। सबसे पहला, ये चीज़ तो श्री कृष्ण जी ने भी कही है और हमारे वेदों में भी लिखा है कि कोई भी खाना, पका हुआ खाना, अगर इस पके हुए खाने का सेवन हम लोग 3 घंटे के बाद करें तो ये खाना तामसिक बन जाता है, यानी नेगेटिव प्राणिक एनर्जी आपके शरीर में चालू हो जाएगी अगर आप इस खाने को खाओगे, मतलब आपके शरीर में toxins बनने चालू हो जाएंगे। मुझे पता है दोस्तों, ये चीज़ सुन के बहुत सारे लोग शौक में आ जाएंगे, vipin तो कैसी बातें कर रहा है। जब हम ऑफिस जाते हैं तो ऑब्वियसली हम सुबह लंच कैरी करके रखते हैं, तो सुबह के 8 बजे खाना बना होता है, ऑब्वियसली 3 घंटे तो निकल चुके होते हैं क्योंकि लंच का टाइम 1 बजे या 2 बजे होता है। तो इसका मतलब हम लोग इतने टाइम से तामसिक खाना खा रहे हैं। जी हाँ, आप सब लोग तामसिक खाना खा रहे हो। ये शुरुआत होती है आम बनने की आपके शरीर में। ओवर ईटिंग करना। अब ओवर ईटिंग अलग अलग मायनों में होता है। एक ऐसे लोग होते हैं जिनको सब कुछ खाना, मतलब पेट भर गया लेकिन खाते जाओ खाते जाओ खाते जाओ खाते जाओ, हर 2 घंटे में कुछ ना कुछ मुंह में जा ही रहा है। एक वो लोग होते हैं जो पूरे दिन में सिर्फ 3 बार खाते हैं, लेकिन खाना खाने के बाद उनको कुछ मीठा चाहिए होता है। एग्जाम्पल, गुलाब जामुन चाहिए, आइसक्रीम चाहिए, कुछ हैवी डिश चाहिए होती है ताकि उनका मन भर जाए। तो ये जो 2 टाइप के लोग होते हैं ना दोस्तों, सबसे ज़्यादा आम दोष इन लोगों में ही पाया जाता है, क्योंकि आपका शरीर एक समय पे एक ही काम करता है, या तो वो खाने को पचाता है या फिर आपके शरीर को साफ़ करता है। साफ़ तो कर नहीं पाएगा क्योंकि आप ओवर ईटिंग कर रहे हैं, खाना खाने के बाद मीठा खा रहे हैं, तो पचाने की कोशिश में बेचारा इतना मशरूफ़ हो जाता है हमारा पेट कि वो भूल जाता है कि हमें साफ़ सफाई भी करनी है। आप मौका ही नहीं देते अपने शरीर को कि वो आपको अंदर से साफ़ करे।
आम दोष की शुरुआत यहाँ से भी हो जाती है। एक्सरसाइज ना करना सबसे बड़ी दिक्कत, क्योंकि हमारी लाइफस्टाइल में हम सब कुछ अपना लेते हैं। हमें मूवीज़ देखने का टाइम होता है, हमें खचर बचर खाने का टाइम होता है, हमें स्ट्रेस लेने का टाइम होता है, हर चीज़ का समय है, लेकिन पूरे दिन में आधा घंटा, सिर्फ आधा घंटा वर्कआउट करने का समय नहीं होता है। तो कैसे आप अपने शरीर से एक्सपेक्ट कर सकते हो कि वो आपके शरीर से toxins बाहर फेंकेगा? सोच के देखिए। कॉरपोरेट लाइफस्टाइल, बॉस ने बोला है आपके पास 3 दिन हैं, फटाफट ये प्रोजेक्ट सबमिट करो। आपके पास सिर्फ 3 घंटे हैं, ये वाला वर्क कंप्लीट करो। आपके पास सिर्फ 1 हफ्ता है, ओवरसीज़ से हमारा बॉस आ रहा है, उसको सारी डिटेल्स देनी है। आपके पास रात के 12 बजे तक का टाइम है, मुझे ये रिपोर्ट आज ही चाहिए। इतना स्ट्रेस है इस कॉरपोरेट लाइफस्टाइल में कि लोग पानी पीना भूल गए हैं, समय पे खाना पीना भूल गए हैं, वर्कआउट का टाइम तो ऑब्वियसली नहीं होता। जितना स्ट्रेस आपके दिमाग में होता है ना, उतना ही कम आपका गट bacteria हो जाता है। अरे ऐसे कैसे हो जाता है vipin? क्योंकि हमारा गट bacteria ब्रेन के साथ चौबीसों घंटे हर एक नैनो सेकंड में बातचीत कर रहा होता है। अगर आप स्ट्रेस में होते हैं वो बेचारा कम हो जाता है, और वो कम होता है तो खाना कैसे पचेगा? अगर आप खुश रहेंगे, आप स्ट्रेस फ्री रहेंगे, तो गट bacteria मल्टीप्लाई होगा, स्वस्थ होगा, हेल्दी होगा, आपका ब्रेन खुश होगा, हर चीज़ पचने चालू हो जाएगी। कभी सोच के देखिएगा जो मैं अभी आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। दिन में खाना खा के सो जाना कितना कॉमन है दोस्तों। आपने खाना खाया, आपको नींद आई और आप सो गए। आपको लग रहा होगा ये बहुत ही हेल्दी हैबिट है। ये कैसे हेल्दी हैबिट हो सकती है, आप खुद सोचिए। आप खाना खा के सो रहे हो। लोग पुराने ज़माने में खाना खा के एक्टिव होते थे, लेकिन आप सो रहे हो, ऑपोजिट हो रहा है, उल्टा हो रहा है। क्यों? ये जो प्रक्रिया है खाना खा के सोने की, स्पेशली दिन में, मैं रात की बात नहीं कर रहा, दिन में इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपकी जो जठर agni होती है वो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती है और रात को जठर agni थोड़ी सी कम हो जाती है। और आप खुद सोचिए, अगर आप खाना खा के सो जाओगे तो जठर agni कैसे काम करेगी?
सोचिए एक बार और फिर से ध्यान से सोचिए। टॉयलेट में बहुत ज़्यादा बदबू आना। कुछ दोस्त होते हैं हमारे, जब वो टॉयलेट जाते हैं तो वो कहते हैं ना कि भाई क्या करके आया है, नाक के बाल जल गए हमारे। ये तरीका है आपका शरीर आपको समझाने की कोशिश कर रहा है कि भाई देख, तेरे शरीर में आम दोषा बढ़ रहा है, यानी toxins बढ़ रहे हैं, इसीलिए तेरे स्टूल में इतनी गंदी बदबू आ रही है। Please take care of your health, take care of your gut. लेकिन आप लोग मजाक सोच के इसको नकार देते हैं। ayurveda में बहुत स्पष्ट बताया गया है कि अगर आपके स्टूल से बहुत गंदी बदबू आती है, इसका मतलब आपके शरीर में आम दोषा का लेवल बढ़ता जा रहा है और अंदर ही अंदर आपका शरीर खोखला हो रहा है। तो दोस्तों, आज हमने समझा कि आम दोषा कैसे होता है और इसकी पहचान कैसे होती है। अगली वीडियो में हम ये समझेंगे कि इन toxins को आपके शरीर से बाहर कैसे फेंकना है। ये हमारी अगली वीडियो होगी। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपना प्यार ज़रूर दें। आज के लिए इतना ही दोस्तों, तब तक के लिए जय माँ भारती।